हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel target with Abhishek में। और आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे Allahabad high court group D का जो एग्ज़ाम हुआ है अभी, और इसका जो फाइनली आंसर की भी आ चुका है। स्टेज वन स्टेज टू दोनों कंप्लीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स दोनों को मिला के फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगी वो सब सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा। और इससे पर्सपेक्टिव में प्री का भी वीडियो बना था जिसकी कट ऑफ लगभग सेम एज सेम टू वही गई थी। तो इस पूरे वीडियो में फाइनली डिस्कस करूँगा कि किस पर्सपेक्टिव के थ्रू ये सब सारी चीज़ें, ये फाइनल मेरे एक्सपेक्टेड कट ऑफ यही होंगे। तो चलिए फ्रेंड फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स जो व्यूवर्स हमारे चैनल पे नए हो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपके वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से सबसे पहले मिलते मिलते रहें। और हमारे चैनल पे सारे अपकमिंग एग्जाम के free crash course, P D F materials हमारे टेलीग्राम ग्रुप में सारी चीज़ फ्री आपका प्रोवाइड की जाती है। तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन में प्रेस कर लें और हमारे चैनल से कनेक्ट हो जाएँ। फ्रेंड्स टेलीग्राम का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो में अगर देरी होती है तो मैं टेलीग्राम के थ्रू आपके सारे मटेरियल्स प्रोवाइड करता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेंगे प्री एग्जाम का जो कट ऑफ था फ्रेंड्स वो कितना था। तो एज you know कि मैंने पर कई सारे वीडियो में इसको दे चुका है, इसके ऊपर पर्टिकुलर वीडियो बना चुका है, तो फिर से इसको डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद फिर फाइनल कट ऑफ को आपको डिस्कस करेंगे साथ में। सबसे पहले जो जनरल की कट ऑफ थी वो नाइन्टी हो गई थी, ठीक है, और नाइन्टी नाइन्टी वन इतने लोगों को पे सब सबका सिलेक्शन हुआ था। ओ बी सी कट ऑफ हमेशा प्रीलिम्स एग्जाम में जो हाई कोर्ट का एग्जाम होता है स्पेशली उसमें एक दो नंबर इनसे ज़्यादा ही ज़्यादा जनरल कैटेगरी से। एस सी की जो कट ऑफ गई थी एट्टी सेवन गई थी, एस टी की जो कट ऑफ थी वो एट्टी थ्री प्लस थी, क्योंकि एस टी लोगों का बहुत कम लोगों का मेंशन करके आ रहा था, लेकिन इतने लोगों पर इतने पे सिलेक्शन हुआ है, एट्टी थ्री एट्टी फोर पे सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। और गर्ल्स की जो कट ऑफ थी वो ज़्यादातर ओ बी सी के कैटेगरी के बराबर थी प्रीलिम्स में, और फाइनल में इनको वेटेज दिया जाता है इनके सीट रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग। तो चलिए फ्रेंड फाइनली डिस्कस कर लेते हैं अपने जो मोस्ट एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, जो फाइनल कट ऑफ होगी आपकी, जिसके थ्रू आपका सिलेक्शन होगा। फाइनल कट ऑफ डिस्कस करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स आपको बता दूं, क्योंकि जिनके स्टूडेंट्स के कमेंट, बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि मेरे इतने मार्क्स हैं, इतने पे नहीं हुए, इतने मार्क्स हुए, इतने। तो सबसे पहले आप पूरा वीडियो फाइनली देख लो। और दूसरी चीज़ ये है कि जिनके कट ऑफ कम रहते हैं, उससे नंबर्स कम रहते हैं, डिसलाइक करते हैं वीडियो को, बताते हैं कि मेरे इतने पे नहीं होगा ये वो। तो फाइनली फ्रेंड्स इसको आपको एजम्पशन करना पड़ेगा, because of paper prelims और मेन्स दोनों एग्जाम में बहुत सारे बहुत ही ईजी पेपर थे और मैक्सिमम स्टूडेंट का नाइन्टी फाइव से कम मार्क्स नहीं था हंड्रेड में। तो ज़्यादातर जिन लोगों का कमेंट आएगा, अभी मैंने पिछली वीडियो में ग्रुप सी वाला भी डाला, तो ज़्यादातर लोगों को ढाई तीन सौ कमेंट भी लगातार आए हैं। तो फर्दरली मैं आपका सारे कमेंट का जवाब देता हूँ, बट उसको आपको एजम्पशन करना पड़ेगा। तो चलिए फटाफट फाइनल कट आपको डिस्कस कर लेते हैं।
फ्रेंड्स ये आपका जो सर्वे है वो ज़्यादातर लगभग फाइव हंड्रेड के ऊपर ज़्यादातर लोगों को बनाया गया और मैक्सिमम स्टूडेंट का इतने के बीच में ही आ रहा था। ज़्यादातर स्टूडेंट नाइन्टी फाइव प्लस के ऊपर हैं और सबसे ज़्यादा स्टूडेंट देखे जिनके नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन और हंड्रेड हंड्रेड तो बहुत सारे बच्चों को देखने को मिला, क्योंकि पेपर इतना आसान था कि सब लोग नियर अबाउट करके आए हैं इतना। तो हंड्रेड में hundred, ninety nine, ninety eight, इससे नीचे बहुत कम लड़के मिले हैं जिनका इससे नीचे मार्क्स हो, तो इसलिए ये कट ऑफ के सबसे ज़्यादा जाने के चांसेस हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं जनरल के जो कट ऑफ मैंने बताई है वन नाइन्टी फोर बताई है फ्रेंड्स, वन नाइन्टी फाइव भी हो सकता है, एक दो नंबर आप एजम्पशन करके चलो, ठीक है। और ओ बी सी की जो कट ऑफ होगी वन नाइन्टी टू से कम नहीं होगी फ्रेंड्स, ज़्यादा जा सकता है, कम नहीं होगी। एस सी की जो कट ऑफ है वो one one ninety minus two इसलिए की है क्योंकि यहाँ पे वन एटी एट भी चांसेस हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर्स में जो जनरल की कट ऑफ थी वन नाइन्टी सिक्स थी और पेपर का लेवल थोड़ा सा इन इस लेवल से इंक्रीज था, ठीक है, तो ये एजम्पशन है, ठीक है। और एस टी की जो कट ऑफ होगी, क्योंकि बहुत सारे कम बच्चों का एस टी में मेंशन आया था तो मैंने इनकी नियर अबाउट इतनी बनाई है, इससे ऊपर ही जाएगी, इससे कम नहीं होगा। फीमेल की जो कट ऑफ है वो लगभग ओ बी सी के बराबर होगी, यहाँ से इनको वेटेज दे दिया जाएगा था, जनरल से इनकी मार्क जो वो होते हैं कम होते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट का जैसे मैंने ग्रुप सी का दिया है तो पी एच और डी एफ एफ वाले कंटिन्यू मैसेज कर रहे थे कि सर इनका आ, क्या होगा। तो फ्रेंड्स इनकी सीटें ज़्यादातर खाली एस टी और पी एच डी एफ की सीटें ज़्यादातर खाली जा, चली जाती हैं, तो इनका जो मैंने इसमें बताया एस टी का तो वन एटी प्लस बता दिया है, डी एफ एफ और पी एच के जो स्टूडेंट ज़्यादातर मिलते हैं इनके अच्छे मार्क्स होते हैं तो फाइनली गेट सेलेक्ट हो जाते हैं, इसलिए मैंने इसमें लिख दिया गेट सेलेक्ट। बेस्ट विशेष रहेगा हमारे चैनल के थ्रू आप सभी को फाइनल एग्जाम में सेलेक्ट होने के, क्योंकि रिजल्ट बहुत जल्दी आना है। और स्टे कनेक्ट रहे हमारे चैनल के साथ में, जो भी अपकमिंग आ जाते हैं, अगर एक में नहीं हो तो फर्दर आप एग्जाम पे ट्राई करते रहो, कंटिन्यू सारे एग्जाम की प्रिपरेशन, बेस्ट स्ट्रेटजी और बेस्ट मटेरियल्स आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में और वीडियो के साथ में प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you so much.